इस वक्त मैं खड़ा हूँ एक वैन के पीछे गोलियों की आवाज अब सुन पा रही होंगी और अभी अभी हो डिली से हाथ हेलिकॉप्टर चल चुके हैं आठ में 666 की टीम है अर्तालिस कमंडो आ रहे हैं देखिए देखिए गडगडा हाट सिकता आप सुन रही है ना नरी कि अधिया है उसी मुंबई हमले के दोरान 27 तारिक की रात को अच्छा ये भी कहेंगे कि इनसे कुई मेरे पुराने कुण्डली के कलेश होंगे हैं डीवी के साथ में ये भी ठकते हैं ने गंद मचाते हैं मैं भी ठकते हैं करते हैं 27 तारिक की रात को एक बज़े मतलब 28 की सुभा एक बज़े स्टूडियों में थी सिकता जी जो की इनकी रिपोर्टर है एंडेटीव की काफी सालों से अब तो सीनियर पोस्ट पे आ गई होंगी और इनके जो ग्राउंड रिपोर्टर है मनुरंजन भारती जी वरि के सामने कवर करना मुश्किल है लेकिन रात को एक बज़े इतनी गैर जिम्मेदा हरकत सिरफ और सिरफ अपने टीरपी के लिए वो भी क्लिपिंग हमारे पास एविलेबल है मनुरंजन भारती सिकता को बोलते हैं देखिए सिकता इस वक्त मैं खड़ा हूँ एक वैन के 32 में उनका मोबाइल नंबर ये है साही दुनिया का मालूम है कि सारे टेरिस्ट लगातार अपने बाप के साथ पाकिस्तान में फोन पे लगे वे थे उनको एक एक पल की खबर आ रही थी अरे भाई साह वो गुपता जीने क्या बिगाड़ा है आपका क्यों मर वारे उनको क्या टेरिस्ट वो न्यूज देख करके कमरा नमर 326 में नहीं जाते फोल पे बाद हो रही है क्या वो कमरा नमर 326 में गुपता जी कंपणी बंदू करके कुछ भी डिमांड नहीं करते सरकार से अब देश को कमजोर कर रहे हो खून खोलता है भाई हो अब ही मेरे बाल मेधार प्रशाशन के लोग हैं मुंबई पुलिस दिल्ली पुलिस उसके अलावा आइन भी मिनिस्ट्री को इन्फोमिशन एं ब्रोड़कास्ट मिनिस्ट्री को लिकिती इसके पहले वाले स्लेड पर आई है को जतिम भाई इसमें जो लिखाता कि being a true Indian I am very much concerned about my country I could have ignored this thing but I didn't but someday somebody has to take an initiative to change the things what a much of a key people of the world of a so close what the toad a ball of a a जब्राइब अचाता हूं कि हम सब में वह आग आए धरम जी ने बहुत शी बाप के देशवक्ति का कोई पैमाना नहीं अनुटा नहीं कोई तुलना होती कभी नहीं कह सकते कि शुबम बड़ा देश बकता जटीन चोटा शेद बच्सट आ है संधीव जी बड़े देश बखते हैं जितू भाई छोटे हैं हम सब देश बखते हैं बात क्या है हमारे को सही दिशा में कदम उठाने की भगवान ने हमें जो दिमाघ दिया है जो सीमित संसाधन दिया उन संसादनों से सही दिशा में प्रयास करने की लिखी मेल कुछ नहीं पता था कॉंग्रेश की सरकार थी सब को पता हुने देश से कोई लगा भी नहीं है कोई उमीद भी नहीं थी लेकिन चुप होके बैठना कबूल नहीं था एक कोशिश की आएनवी मिनिस्ट्री को भीजी थी ये मेल मैंने वापिस है ये तारीक क्या थी इस मेल को भीजने की 28 की बात ना शाद 28 को भीजी थी रात को कांड हुआ था और 28 को इस सुब बैउट थी मैं लो रात को एक बज़े ये चीज से लिए और पूरी रात सोयनी बैठके मेल ड्राप करी वीडियो अटेच किया सब लोगों को भीजा एनवी मिनिस्ट्री को और आज मेरे को बहुत ज्यादा फकर है बोलने में 28 नवेंबर 2008 को भीजी भी मेल साड़े 6 साल के बाद रंग ले किया ये मोधी सरकार में लाइफ टेरर अटेक में प्रतिमंग लगा है अगवान ना करे हमारे देश में कभी कोई दुबरा ऐसा हमला हो तो अब अरुन जेटली जी जो कि हमारे आइनपी मिनिस्टर है और आधर निये मोधी जी हमारे पीम जिनके लिए हम सब ने निस्वार्द भाव से काम किया है क्योंकि देश की दशा बदल नी थी सरकार बदल नी थी साड़े 6 साल के बाद 23 मार्ज को और उसमें भी हवाला दिया है मुंबई कान का कि मुंबई कान के समय में मीडिया ने गैर जिम्मधार हरकते करी है आप लोकेशन बता रहे हो तिली से हाठ हेलिकॉप्टर चल चुके है आठ में 666 की टीम है अर्टालिस कमंड वारे है देखिए देखिए गड़ गड़ा हाठ सिकता आप सुन रही है ना नरीमन पॉइंट पर हेलिकॉप्टर आ गए यहारे पागल हो क्या यार तुम वो अंदर से गोली मारेंगे हलिकॉप्टर चैजवान शहीद होंगे हमारे शरम नाम की चीज नहीं है अनके बस दोस्तों अभी सरकार कोई एक साल भी नहीं हुआ है मैं इंडिविज्विली जो मेरी सोच है मैं सिरफ अपनी बोल सकता हूँ शायद आप लोग मेरे से सहमत होंगे मैं दो रुपे किलो महंगे आलू खा सकता हूँ मैं दो रुपे किलो महंगे टमाटर खा सकता हूँ मेरे देश के गुपता जी की जान मेरे देश के जवानों की जान बहुत ज़ादा कीमती है हुलाकि महंगाई भी रुकेगी महंगाई भी थबेगी हर चीज़ पर काम ओगा जिसकी लिए सब्सक्राइब को वोड़ दिया है लेकिने मीडिया वाले क्या करते हैं कहां थमीम हैं आई अरे कोई एनसी कमांडर तो निमर्वा या मोदीजी ने तुम लोग क्या कर रहे हो कभी अपने गिर्बाल में जांके देखा है मिजया ने और कमाल की बाद एश्वाम भाई इतनी ब इसलिए पाया है वह काम मोदी जी ने यह कर दिखाया है कि मुझे गर वे मेर मेरे सरकार के उपर जर वे गर मुदीजी की उपर सब्सक्राइब करता हूँ अगले चार साल तक हमें 2019 की याद दिलाएगी जब चुनाव की तारीक आएंगी जब टिकेट बटेंगे तब बटेंगे लेकिन हमारे को कोई MP नहीं देखना कुछ नहीं देखना फिर से मोदी जी को लेके आना है इसलिए हमने ना 12 तारीक करी ना 26 तारीक करी 19 तारीक 2019 इस 19 से हमें याद रहने वाला है प्रूब कर दिलाएगी जब कर दो, जुआना है